इसके अलावा गले की एक दवा है हल्दी हल्दी जो पाउडर वाली हल्दी है आदा चम्मच हल्दी सीधे मूह में अंदर डालो गले में चम्मच बढ़ो और अंदर डालो यहाँ पर पच्चुप करके थोड़ी दिर बैट चाओ तो ये हल्दी गले में लार की साथ अंदर उतẹची और एक खुराक में ही गले की हर्वई मरी ठीक करेगी एक ही खुराक हरे बच्चों को अक्सर गले में दर्ग होता निये टॉंसिलाइटिस का ये हल्दी की एक बार खुराक दे दी आपने उसी में ठीक हो ज़ा बच्चों का कई बार हम operation करा देते हैं, मत कराना, कभी भी टॉंसिल का operation मत कराना यह हल्दी है अपने घर में, बहुत अच्छी और गले और छाते की कुछ बीमारी आएं, जैसे खासी है, खासी में हल्दी बहुत काम किये हल्दी को ऐसे सीते डले में डाल दो, खासी एक मिनट में बन दोती है और हल्दी को दूद में डाल के पीलो, तो भी खासी ठीक होती है हल्दी को अधरक लगा के, अधरक है ना अधरक, अधरक को भून लोता दे पे, या तो आग में और उस पे थोड़ी हल्दी डालके मूह में चूसना शूरू करो तो सबसे खतरना खासी इसी से ठीक होती है जिसको वूपिंग कफ कहते है वूपिंग कफ का मतलब होता है खासते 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 दम निकल जाए हासी का ऐसी खासी है तो अधरक का टुकड़ा थोड़ा बून लिया है और हल्दी मिलाके मूह में डालते ही खासते अधरक का रस निकाल सकते हैं तो वू पीलो अधरक का रस एक चमच और उसमें मिलाओ एक चमच शहड और थोड़ा सा मिलाओ एक चम्मच पान का रस पान यही जिसको हम खाते है तो अधरक शहर और पान तीनों का रस एक एक चम्मच ये पी ले कोई भी हलका गरम करके तो खराब से खराब खासी ठीक हो रहे खासी की और एक अच्छी दवा है अनार का रस गरम करके पी लो तो भी खासी ठीक हो रहे ये जो अमरूद है ना अमरूद को गरम करके खादाब ये तुरंद खासी बन करा देता है ऐसे अमरूद खाओ रहन तो खासी बनाता है लेकिन गरम करके खाओ तो खासी खतम कर देता है ये ही अमरूद काले में रिच है काले में इच है यह खासी की बहुत अच्छी दवाये है। मुझ में डालिके चूसो तुरंट खासी की लौख बहुत अच्छी दवाये है। अब लॉंग का नाम याद आया तो आपको बताता हूँ यह इतनी बढ़िया चीज है यह तो कई बार कफ की हर बीमारी में कामाती है लॉंग को आप जानते हैं लेकिन एक बीमारी में मैंने इसका बहुत उप्योग किया है और इतने बढ़िया परिणामें आप सब को बताना